हेलो फ्रेंज और वंस अगें वेलकम टो डवलो एस क्यूब टेक यूटिशन वाले हैं दो और इंट्रेस्टिंग और यूजफुल ख्रों एक्टेंशन से चलिए सीड़े चलेंगे लाप्टाप स्कीन के और देखेंगे यह ख्रों एक्सेंशन क्या है और किस तरीके से काम कर चलिए शुरू करते हैं कि सथरीक से काम करते हैं तो वाइस कई बार आपने देखा ही आप लेक्रीशन Опेसी वेबसाइट पर जाते हैं जहां पर राइटक्लिक डिसेबल होता है वह निग ल Germ पर right click disabled होता है ठीक है तो यह वाला जो हमारा Chrome extension है allow copy यह आपको help करता है कि जो right click है वो disable नहीं रहता है वो enable हो जाता है ठीक है चलिए इसका example में आपको दिखा देता हूँ एक बार तो जैसे मैं चलता हूँ यहाँ पर बहुत content is protected ठीक है तो अभी क्या करना है आपको सीदे इसके ओपर click करना इसको enable कर देना इस extension को जब यह extension enable हो जाएगा उसके बाद आप इस पर बड़ी आसानी से इसको copy कर सकते हो जहां चाहें आप इसको paste कर सकते हैं कई बार ऐसे प्रवाबस जहां साथ स्कीन के साथ साथ अगर आप अपना face भी record करना चाहते हैं यहाँ पर webcam का भी option आपको मिल जाता है तो चली जैसे सोचते हैं कि मुझे यही जो यहाँ पर दिख रही है आपको ibs की screen इसी को record करना है हमें तो आप इसके option पर जाएंगे इस पर click करेंगे और यह इस website को access देरेगा ठीक है और इसको हमें allow कर देना है microphone यूज करने के लिए ठीक है अब यहाँ पर आपको तीन options मिलते है ठीक है तीन options आपको मिल रहा है यहाँ पर एक तो screen cam का option मिल रहा है ठीक है यहाँ कि screen भी record होग है और साथी साथ आप इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं और move कर सकते हैं बहुत ही handy chrome extension है कई बार video recording आप यहाँ से कर सकते हैं उसके बाद cam only करना चाहें तो वह भी कर सकते है screen plus cam करना चाहें वह भी कर सकते है आप अकसर देखते हैं कि screen plus cam का use होता है अभी मैं अगर आपको screen दिखा हूँ या सीधे चल देते हैं एक बार screen plus cam पर ही मैं क्लिक करता हूँ ठीक है बहुत ही important चीज मैं आपको बता हूँ यह जब screen recording start करेगा तो भी आपसे यहाँ पर prompt कर रहा है कि आपको कुछ special window करनी है या पूरी entire screen करनी है तो मैं एक बार entire screen पे click कर देता हूँ ठीक है और यह countdown start होगा और countdown के बाद यह record करना शुरू कर देगा यह record कर आप चाहें तो यहाँ से इसको pause भी कर सकते है ठीक है आप चाहें तो यहाँ से tick button पर click करके इसको finish कर सकते है जब आप इसको finish करेंगे तो यह यहाँ पर जो आपकी recording is save हो जाएगी और साथी साथ इसको आप share कर सकते है ठीक है अब यह क्या है जैसे किसी को आपको direction देना है अपनी टीम के साथ आप काम करने ठीक है और कोई एक्टिविटी है जो उनको बतानी सब्सकरते कोई एक छोटी सी प्रॉसेस ही है जिसको आप रिकॉर्ड करके अपनी टीम के साथ शेयर करना चाहते हैं कि इसके उपर जैसे यहाँ पर कुछ भी है कि कॉन्टेक्ट अ चाहते हैं आप यहां पर आकर वह है कि शनी आप कर सकते हैं और दूसरी बात चाहे इक पास और छाए है और और पोश्ट करता है जब खाये जिसको पास भी यह link है तो इस तरीके से communication भी बना रहता है और साथी साथ ये पूरी details recording के form में भी पहुँच जाती है दूसरी बात invite करने के लिए option है password add करना चाहिए तो password protect भी कर सकते हैं इस फाइल को तकी कोई और भी ना access कर पाए ट्रिम करना है कुछ ट्रिम कर सकते हैं thumbnails रगा नहीं तो thumbnail रगा से तो बहुत अच्छा interface है normal ये screen recorder जैसा नहीं है अच्छा interface है इसका अच्छी तरीके से ये काम करता है तो इस तो आशा करता हूँ आपको समझ में आयोंगे दोनों बहुत ही handy chrome extension आप इनको use कर सकते हैं तो इस particular वीडियो में इतना ही मिलते हैं next वीडियो में till then a very good bye